सो हेलो मेरे भाई लोग welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. यार देखो हम लोग वापस आ चुके हैं और आज अपन लोग बात करने वाले हैं ग्रीन बुल के ऊपर, या कह लो रियू क्योगी के ऊपर। और इसका असली नाम ले तो आमाराकी या ऐसा ही कुछ नाम है, जो भी अजीबोगरीब इसका नाम है। पर हाँ, ये कैरेक्टर के ऊपर आज अपन लोग बात करेंगे कि आखिर इस कैरेक्टर का भविष्य कैसा हो सकता है, क्या ये भविष्य में आगे जाके कोई लड़ाई जीतेगा या फिर ये फर्स्ट फाइट में ही हार जाएगा, I don't know, लेकिन फिर भी अंदाजा लगाने का ट्राई करेंगे। तो देखो यार, जब पहली बार ग्रीन बुल इंट्रोड्यूस हुआ था तो हमें यह बताया गया था कि इसने तीन साल से कुछ खाया पिया नहीं है। और फिर हमें मांगा चैप्टर जो लेटेस्ट वाला 1053 आया था उसमें हमें बता दिया गया कि ये कैसे करके जिंदा रहता है। एक्चुअली इसके पास जो डेविल फ्रूट पावर है ना, वो कोई पेड़ पौधे वाला है एकदम, मतलब बेन टेन का स्वॉर्म फायर को ले लो और इसको ले लो, एक टाइप का दोनों दिखने में लगते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता जिस तरह के ताकत है। लेकिन हाँ, ये आग नहीं छोड़ सकता, वो काम लूफी का है, रबर के साथ आग वाली पावर रखना। बट जब हम लोग बात करते हैं इस कैरेक्टर को लेके, देखो पहली बात तो ये एक एडमिरल है, तो नो डाउट ये वीक नहीं होगा, बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग बंदा होगा। और हाँ, किसी ने मुझे एक बार इंस्टाग्राम पे भी डीएम करके पूछा था, प्लस कमेंट बॉक्स में भी बोला था, वैसे दोनों अलग-अलग बंदे थे, क्योंकि मेरे इस वाले वीडियो पे मैंने कह दिया कि ग्रीन बुल को अकाइनो ने अकेले भेजा है, तो इससे उसका पावर का अंदाजा लगता है। तो बहुत सारे लोग भड़क गए थे, किजारू फैंस खासकर, बिकॉज किजारू बहुत ही ज्यादा निडर बंदा है, तुमको भी पता है, और वो जाने खोज रहा था लेकिन अकाइनो ने उसको जाने नहीं दिया। तो क्या यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि किजारू भी स्ट्रांग हो? देखो किजारू भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग है नो डाउट, पर वो एक योंको जितना स्ट्रांग नहीं है। और, और ना ही मैं यहाँ पर अंधे तरीके से बोल दूंगा कि जो रियो क्योग्यू है वो भी एक योंको जितना स्ट्रांग हो। मुझे भी ऐसा नहीं लगता कि वो एक योंको लेवल कैरेक्टर होगा, बिकॉज हम सबको पता है योंको कितने ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। लेकिन हाँ, इतना मैं कह सकता हूँ ये किजारू से ज्यादा स्ट्रांग है। अकाइनो किजारू को छोड़ के रियोक्योग्यू को भेजता है तो ये मजाक वाला बात थोड़ी है यार, जरूर इसमें कुछ खास बात होगी और ये हमें देखने को मिल जाता है जिस तरह की इसकी पावर है और जिस तरह से ये बीस्ट पायरेट का एनर्जी अब्जॉर्ब कर रहा था या जो भी कर रहा था वो अपने डेविल फ्रूट पावर से। और यहाँ पर ये बात तो मालूम पड़ता है ये बंदा कोई वीक बंदा नहीं है, ये अपनी एनर्जी बढ़ा भी सकता है। बस हाँ, ये हमें देखना पड़ेगा कि आखिर ये हाकी यूजर्स पे काम करता है कि नहीं करता, मतलब जो स्ट्रांग विल वाले यूजर्स की मैं बात कर रहा हूँ। तुम जरा याद करो, एक बार मांगा चैप्टर में जब लिलिन और काइडो दोनों साथ में थे तो वहां पर लॉ उनको अलग-अलग नहीं कर पा रहा था, बिकॉज वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कॉन्करर हाकी यूजर्स हैं, इस वजह से लॉ का डेविल फ्रूट उन पे काम नहीं कर रहा था। तो क्या ऐसा हो सकता है कि ग्रीन बुल का भी ऐसा ही कुछ लफड़ा जाए, अगर सामने वाला एक स्ट्रॉन्ग कॉन्करर हाकी यूजर है तो उस पे उसका डेविल फ्रूट काम ना करे। I don't know, हो सकता है काम कर भी जाए, हो सकता है काम ना करे, बिकॉज हम सबको पता लूफी अभी बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है, किड और लॉ भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है। लेकिन यार तुम जो कुछ भी कह लो, इस बात पे कोई राय नहीं है कि ये बंदा कूल डूड है। मतलब यार चश्मा पहन के आता है, स्टाइल मार के, प्लस इसका डेविल फ्रूट खतरनाक है, साथ ही साथ ये स्वॉर्ड भी यूज करता है। अभी तक स्वॉर्ड चलाते हुए दिखाया नहीं गया, पर स्वॉर्ड इसके पास है, तो हाँ ये एक स्वॉर्ड्समैन भी है। और किस लेवल का स्वॉर्ड्समैन है वो हमें नहीं पता, क्या ये फुजितोरा के लेवल का स्वॉर्ड्समैन है वो हम गारंटी से नहीं कह सकते, लेकिन हाँ फ्यूचर में हमें ये तलवार चलाता हुआ भी नजर जरूर आएगा। वैसे हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि one piece के वर्ल्ड में कुछ ऐसे भी स्वॉर्ड्समैन हैं जिन्हें स्वॉर्ड चलाना आता नहीं है, लेकिन फिर भी वो स्वॉर्ड यूज करते हैं, जैसे कि किंग, बिग मॉम, ये लोग ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो स्वॉर्ड यूज करते हैं पर स्वॉर्ड चलाना नहीं आता है। तो ग्रीन बुल भी उन जैसा है या फिर जोरो के टाइप का है, मतलब वो स्वॉर्ड चलाना आता है। अब देखो यार, अगर इसको स्वॉर्ड चलाना आता है ना तो हाँ लूफी के खिलाफ इसका एक एडवांटेज होगा, पर क्या ये लूफी को हरा देगा? नहीं, ऐसा तो मेरे को नहीं नजर आता। हाँ कुछ ये तिगड़म लगा सकता है, पर हमें ये नहीं भूलना चाहिए इसका डेविल फ्रूट पावर। अब मैं ऐसा बार बार क्यों कह रहा हूँ कि इसका डेविल फ्रूट पावर को लेकर के मैं बार बार क्यों घुसा रहा हूँ, देखो इसका सबसे बड़ा रीजन है एक थ्योरी जो कि मेरी नहीं है, वो थ्योरी किसी ने बनाई है, रेडिट पे किसी बंदे ने बनाई है। According to them green bull का devil fruit god of forest से लिया गया। अब देखो one piece के वर्ल्ड में अगर तुमको नहीं पता कौन कौन से एक्चुअल गॉड हैं, मैं इन सेलेस्टियल ड्रैगन वाले चूतियों की बात नहीं कर रहा हूँ। one piece के वर्ल्ड में जो ट्रू गॉड है वो आते हैं god of sun, god of rain, god of forest और गॉड ऑफ अर्थ। तो ऐसा हो सकता है उस थ्योरी के हिसाब से कि ग्रीन बुल का जो डेविल फ्रूट है लूफी का जैसे गॉड ऑफ सन से लिया गया है, वैसे ग्रीन बुल का devil fruit god of forest हो। और अगर ग्रीन बुल का devil fruit god of forest से है तो हाँ यहाँ पर दो गॉड की लड़ाई हमें देखने को मिल सकती है। अब मैं उनके डेविल फ्रूट पावर की बात कर रहा हूँ, ना कि उन दोनों कैरेक्टर्स को गॉड कह रहा हूँ। हम सबको पता है लूफी भी एक इंसान है, ग्रीन बुल भी एक इंसान है, पर उन दोनों का डेविल फ्रूट तो यार गॉड से लिया गया है ना। तो ये देखना जो है दिलचस्प रहेगा कि ये बंदा किस टाइप की पावर रखता है। अब हाँ अगर ये गॉड ऑफ फॉरेस्ट निकला ना, क्योंकि अभी तक ऐसा कोई और बंदा नहीं निकला है जो गॉड ऑफ फॉरेस्ट वाली ताकत रखता हो इसको छोड़ करके, तो ऐसा हो सकता है कि ये गॉड ऑफ फॉरेस्ट हो। अब क्या पता यार ये गॉड ऑफ फॉरेस्ट है या नहीं है, क्या पता, लेकिन अगर ये गॉड ऑफ फॉरेस्ट होता है तो हाँ ये स्ट्रांग तो बहुत ज्यादा होने वाला और लूफी को तगड़ा टक्कर देगा। अब हम लोग बात करते हैं इसके वर्ल्ड गवर्नमेंट के प्रति लॉयलिटी। देखो जिस हिसाब से ये बंदा ऑर्डर्स भले ही इसको दिया गया है कि जाकर के निको रॉबिन पे फोकस करो, पर ये निको रॉबिन के बजाय ये डायरेक्ट सर लाने की बात कर रहा है। तो हाँ ये बंदा निडर है, प्लस ये अपने मन की करता, लाइक गार्प। अब ये गार्प का लेवल कुछ अलग ही मुकाम पे है, पर ये बंदे का उससे नीचे ही है। पर हाँ ये बंदा भी अपनी मन मर्जी का मालिक है, डायरेक्ट भाई पकड़ने की बात कर रहा है, भले ही सामने अभी योंग को बना दिया गया है। तो हाँ ये बंदा जिस हिसाब से जा रहा है लगता है कि फाइट करेगा और क्या ये बाद में आगे जाकर के लूफी के साइड आ जाएगा वो मैं नहीं कह सकता, लेकिन हाँ ये जो बंदा है मुझे इसको देखना है, इसका पावर देखना है कि आखिर ये कितना ज़्यादा स्ट्रांग है। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारे लोग ये कह रहे होंगे कि लूफी अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, इसको कुत्तों की तरह मारेगा, एक तरफा धोएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। बिकॉज एक चीज़ मैं बता देता हूँ, ओडा इतना ज़्यादा वीक मांगा राइटर नहीं है, हम सबको पता है उसने किस मास्टरपीस को ड्रॉ किया, तो इस हिसाब से नहीं ड्रॉ करेगा। साथ ही साथ तुम एक बात बताओ, कोई नया कैरेक्टर तुम इंट्रोड्यूस करवाते हो जिसका पावर तुम बस फर्स्ट फाइट में ही दिखा करके हरवा दोगे, ये क्या मजाक चल रहा है? नहीं होगा भाई। और यही सेम चीज सैंक्स के साथ भी होगा। जो लोग ये थ्योरीज बना रहे हैं ना कि वो जो थ्योरीज बना रहे हैं कि सैंक्स और ब्लैक बियर्ड का फाइट होगा जहाँ पे ब्लैक बियर्ड जीत जाएगा, ऐसा वैसा कुछ, देखो पहला फाइट में किसी को भी ऐसे अचानक से हरा नहीं सकते, और वो भी उस वक्त जब हमें उसके पावर का नजराना तक नहीं पता है, ठीक से नहीं पता कि वो कितना ज्यादा स्ट्रांग है। लोग यहाँ करके ये बोल सकते हैं कि भाई तुम व्हाइट बियर्ड को देख लो, वो भी तो फर्स्ट फाइट में हरवा दिया। अरे भाई देखो, वो बंदा जो है अपने एरा में भाई वो बाप था, वैसे ओल्ड एरा में भी वो बाप ही था उसके क्रू का। हाँ, उसके फीट्स हमें बताए गए थे कि भाई वो किस लेवल का बंदा है, रॉजर के लेवल का बंदा है, ऐसा वैसा बहुत सारी चीजें बताई गई थी। वर्ल्ड स्ट्रॉन्गेस्ट मैन है, वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय करने का पावर है, उसका हमें प्रॉपर तरीके से दिखाया गया। और वो मरा भी किस हिसाब से, भाई एक लेजेंड की तरह मरा था। पर मुझे ऐसा नहीं लगता कि ग्रीन बुल को उस टाइप का किया जाएगा, बिकॉज वो मरेगा तो नहीं मेरे को जहां तक लगता है। और मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि वो फाइट जीत जाएगा लूफी के खिलाफ। अगर वो वहां अकेला गया है, फाइट भले ही करेगा, तगड़ा देगा टक्कर, लेकिन वो कुत्तों की तरह पिटाएगा। बिकॉज वहां पर भाई तुम देख लो, वहां पर बहुत सारे स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स हैं। लॉ है, किड है, लूफी है, साथ ही साथ लूफी का क्रू वीक बंदे नहीं है, फिर आकाजाया है, भाई बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं यार। लेकिन वो जा करके उन सब के बीच में से वो रॉबिन को उठाएगा, उन सबको हराएगा, मजाक चल रहा है क्या? चलो हम लोग एक टाइम के लिए मान भी लेते हैं कि ये ग्रीन बुल जो बंदा है रॉबिन को उठाने में कामयाब हो जाता है, जो कि ये ऑब्वियस सी बात है, डायरेक्ट छिप के तो नहीं करेगा, वो डायरेक्ट उनके सामने से ही जाके उठा के ले जाए और ये लेके चला भी जाता है। भाई बहुत तगड़ा वाला लड़ाई होगा। चलो हम लोग एक टाइम के लिए मान लेते हैं ग्रीन बुल रॉबिन को उठाने में कामयाब हो जाता है, जो कि ग्रीन बुल का मोटिव है नहीं, उसका मोटिव है अभी के टाइम के लिए स्ट्रॉ हैट को डोमिनेट करना या फिर उनको हराना, जो कहना चाहो कह लो, न्यू योंकोस को हटाना। लेकिन फिर भी मान लेते हैं वो जा करके रॉबिन को उठा लेता है और वो वहां से किडनैप करके बाहर निकालने में कामयाब हो जाता है, जैसे तैसे करके, चाहे वो हरा के हो गया या छिपते छिपाए हो गया। छिपते छिपाए तो नहीं करे लेकिन फिर भी कर लेता है। पता है ना, एक बार रॉबिन को जब उठाया गया था तो लूफी ने क्या किया था, पूरा पूरा एनिस लॉबी का बजा के रख दिया। तो इस बार उठाएगा तो गाड़ दिया जाएगा। तो हाँ यार, ऐसा भी नहीं होगा। और मुझे नहीं लगता कि ओडा अभी जो है वो मरीन फोर्ड वाला हाल दोबारा से क्रिएट करेगा, रॉबिन को उठा के ले जाओ, फिर लूफी उसके चक्कर में पूरा वॉर कर देगा और इससे फाइनल वॉर होगा। ये सब मजाक है, मेरे को ऐसा नहीं लगता। इतना वीक राइटिंग नहीं है ओडा का, वो रिपीट नहीं करेगा एक ही चीज को। मुझे ऐसा लगता है कि पहले one piece को खोजा जाएगा, उसके बाद क्या करके फाइनल वॉर होगा। और हाँ, भले ओडा ने बोल दिया वानो के बाद पांच साल के अंदर one piece खत्म हो जाएगा, पर यार उसने पहले भी बोल रखा है पांच साल में one piece खत्म होगा, दस साल में one piece खत्म होगा, पर वो आगे खींची जाता है। तो मेरे को ऐसा लगता है वो सात आठ साल और जा सकता है। तो इस वजह से क्या जल्दी है, आराम से ड्रॉ करने दो बंदे को। और हाँ, एक महीने का बंदा ब्रेक लिया मतलब कुछ तबाहीदार चीज ही आ रहा होगा, तो उसके लिए वेट करो। खैर जो कुछ भी हो, मैं ये कहना चाहता हूँ कि ग्रीन बुल को अंडर एस्टिमेट मत करो, ये बंदा स्ट्रांग हो सकता है, हो सकता है ये तगड़ा फाइट दे लूफी को। और हाँ, मेरे को ऐसा लगता है कि जो लूफी की बाउंटी अभी जो थ्री बिलियन बैरिस दी है ना, और वानो तो खत्म हुआ नहीं है अभी, हो सकता है वानो आधा ही खत्म हुआ हो और अभी फाइनल तो वानो का फाइट होना बाकी है, तो हो सकता है यहाँ पर लूफी का वानो आर्क के बाद पांच बिलियन बाउंटी भी जा सकता है, तो हैरान मत होना। खैर जो कुछ भी हो, आने वाला टाइम पे हमें तो देखने को जरूर मिलेगा। और हाँ, कल भी तुमको नया वीडियो देखने को मिलेगा। तो यार एक्साइटेड हो या नहीं कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। वीडियो पसंद आया नहीं आया राय बताओ, लाइक करना करो, सब्सक्राइब करना करो इंस्टाग्राम पे, लेकिन फॉलो करना मत भूलना। और हाँ यार, इंस्टाग्राम पे मेरे सात सौ फॉलोअर्स हो गए, जिसके लिए thank you. तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।